राग खमाज राग खमाज की उत्पत्ती खमाज थाट से ही हुई है अतह इस राग को खमाज थाट का आश्रय राग कहा जाता है इस राग के आरोह में रिशब, अर्थात, रे, वर्जित स्वर है तथा इसके अवरु में सातों स्वर प्रयोग किये जाते हैं इस प्रकार आरोह में छे स्वर और अवरु में सात स्वर प्रयोग होने के कारण इस राग की जाती शाडव संपोण है इस राग के आरोह में शुद्ध निशाद, अर्थात, शुद्ध नी और अवरु में कोमन निशाद, अर्थात, कोमन नी प्रयोग किया जाता है इस राग का वादी स्वर गंधार, अर्थात, गह है और संवादी स्वर निशाद, अर्थात, नी है इस राग का गायन समय रात्री का दूसरा प्रहर है इस राग की प्रकृती चंचल है राग खमाच के आरोह, अवरोह और पकड इस प्रकार है सबसे पहले सुनिए आरोह साग मापा धानी सा और अब सुनिए अवरोह सा नीधा पर मागरे सा राग खमाच की पकड इस तरह से है अब प्रस्तुत है राग खमाच की स्वर्मालिका जो तीन ताल मध्धलय में निबध है इसमें सूला मात्राएं होती है पहले प्रस्तुत है राग खमाच की स्वर्मालिका की स्थाई सा नीधा नीधा प्रस्तुत है स्ञाइबा अब प्रस्तु थे इस स्वर मालिका का अंतरा गामार्दार्दार्द्ट्टॉ थे इस स्वर मनोपोर प्रस्तु थे इस स्वर मिखें describes such a walk alone, अभी आपने राख खमाज की स्वर्मालिका सुनी अब प्रस्तु थे इसी स्वर्मालिका पर आधारित एक्रचना बोल हैं उपवन उपवन उड़े चिरईया पहले प्रस्तु थे इसकी स्थाई उपवन उपवन उड़े चिरईया उपवन उपवन उड़े चिरईया दाना दाना जुगे चिरईया उपवन उपवन उड़े चिरईया अब प्रस्तु थे इस रचना का अंतरा पानी पीती तिन केलाती देखो नब में थिरे चिरईया देखो नब में थिरे चिरईया उपवन उपवन उड़े चिरईया अभी आपने राग खमाज की स्वर्मालिका सुनी साथ ही सुनी इस स्वर्मालिका पर आधारित रचना आपने राग रस बरसे राग रस बरसे आपने राग रस बरसे